Hi, hello to everyone. This is Avid Academy Ranchi and we are going to talk about a very important topic. हमारा देश जो है ना वो चौहत्तर मिलियन टन जो फूड है उसको बर्बाद करता है। आपको पता होगा कि हमारा देश में कितनी ज़्यादा भूखमरी है, हमारे कितने बच्चे जो हैं वो मेल न्यूट्रिशन से गुजरते हैं, कुपोषित होते हैं और हमारा ये डाटा जो बता रहा है कि चौहत्तर मिलियन टन फूड हम लोग बर्बाद कर देते हैं, जो कि पूरे विश्व का अगर परसेंटेज में देखा जाए तो आठ प्रतिशत है। पूरा दुनिया जो है वो 931 मिलियन टन जो फूड है ना उसको बर्बाद करता है। तो आप समझ सकते हैं कि क्या स्टेटस है फूड सिक्योरिटी का पूरा वर्ल्ड में, किस तरह से जो खाद्य सुरक्षा है ना वो खतरे में है। और ये सारा प्रॉब्लम का सॉल्यूशन सिर्फ और सिर्फ मैनेजमेंट है। तो इस पूरे वीडियो में हम लोग ये देखने की कोशिश करेंगे कि फूड सिक्योरिटी को कैसे अचीव किया जा सकता है, सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल क्या कहता है फूड वेस्टेज के बारे में, फूड वेस्टेज क्या होता है, फूड लॉस क्या होता है और इस प्रॉब्लम को किस तरह से हम लोग सॉल्व कर सकते हैं। UPSC पर्सपेक्टिव से भी ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। So let's dwell into this topic and see the nitty gritty of this problem. Now start करने से पहले हमें दो शब्दों के मीनिंग जानना बहुत ज़रूरी है। पहला तो है कि फूड लॉस क्या होता है और दूसरा है फूड वेस्टेज क्या होता है। सुनने में सेम ही लगता है और सेम है ही, लेकिन थोड़ा सा इसमें डिफरेंस है, उसको समझ लेते हैं। फूड लॉस अगर एग्रीकल्चर हो रहा है, मान लीजिए कि टमाटर की खेती हो रही है और वहां से दुकान तक पहुंचते पहुंचते बहुत सारे टमाटर जो होंगे ना वो बर्बाद हो जाएंगे। तो ये जो ड्यूरेशन है एग्रीकल्चर से दुकान तक, रिटेल तक जाते जाते जो फूड की बर्बादी हो रही है उसे फूड लॉस कहते हैं। वेयर एज रिटेल से जो आपके घर तक जा रहा है या फिर रेस्टोरेंट तक जा रहा है उसमें जो फूड बर्बाद होता है ना उसे फूड वेस्टेज कहते हैं। सो, इस तरह से जो फूड की बर्बादी है उसको हम लोग दो पार्ट में डिवाइड करके डेफिनेशन वाइज समझ सकते हैं। Now let's have a look out here. Both जो फूड लॉस और फूड वेस्टेज है ना वो एक ग्लोबल चैलेंज है। किसके लिए? हमारा सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल चार्टर के लिए। हमारा जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल टू है ना वो बोलता है कि हमें जीरो हंगर कर देना है 2030 तक। लेकिन अगर इतना amount of food 931 million ton food अगर हम लोग बर्बाद कर रहे हैं तो किस तरह से हम लोग जीरो हंगर को अचीव कर सकते हैं? सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल ये एम करता है कि हमारा हाफ कर देना होगा per capita global food waste को और रिड्यूस करना होगा हमें फूड लॉसेस को, और इसके लिए बहुत सारे स्टेप्स लेने पड़ेंगे और ये सारे स्टेप को हम इस पूरे वीडियो में समझेंगे। सबसे पहले तो ये देखते हैं कि इतना फूड लॉस आखिर होता क्या है। Reason for India's food loss, you can see out here cold chain और कोल्ड स्टोरेज का जो इंफ्रास्ट्रक्चर है वो भारत में नहीं है।
खासकर जो फार्म लेवल में होना चाहिए। इवन जो भी फूड है ना उसके लिए हमें, हमारे पास इंटरमीडिएट फूड प्रोसेसिंग यूनिट नहीं है। You can see out here कुछ काउजेज ऑफ फूड वेस्ट है, उसको डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहला, जब फूड प्रोड्यूस होता है ना, उस समय ही बहुत सारा फूड जो होता है वो बर्बाद हो जाता है। किसके वजह से? पेस्ट के वजह से, डिजीज के वजह से, इन्फेक्शन के वजह से, कॉन्टामिनेशन के वजह से। Now next जो प्रोसेस है जिसमें प्रोसेसिंग होता है और डिस्ट्रीब्यूशन होता है, वहाँ पर भी बहुत सारे फूड डैमेज हो जाते हैं। खासकर जो पेरिशेबल आइटम होते हैं ना, जैसे वेजिटेबल और फ्रूट हो गया, उसकी वजह से बहुत बार बर्बाद हो जाता है। उसके साथ साथ जो ओवर प्रोडक्शन होता है, आपको ये भी समझना पड़ेगा, कभी-कभी ओवर प्रोडक्शन के वजह से जब उसके दाम उतने नहीं मिल जाते हैं तो फार्मर क्या करते हैं, उस पूरे प्रोडक्ट को बेटर रहता है कि बर्बाद कर दे, फेंक दे। ना जो थर्ड पार्ट आप देख सकते हैं, रिटेल। रिटेल में भी फूड का लॉस होता है। जैसे आप क्या कर रहे हैं ना, ओवर स्टॉक कर ले रहे हैं, आप अपने गोदाम भर ले रहे हैं, इसलिए कि जब उसका प्राइस बढ़ेगा ना तब आप उसको निकालेंगे। तो ओवर स्टॉकिंग की वजह से वो जो फूड है ना वो वहीं पर सड़ जाएगा। सो यहाँ पर भी फूड वेस्टेज हुआ। फूड सर्विसेज और हाउस होल्ड में जो रेस्टोरेंट होते हैं वहाँ पर फूड की बहुत ज़्यादा बर्बादी होती है और हाउस होल्ड में तो फूड की बर्बादी होती ही होती है। तो इस तरह से इंडिया क्या करता है, इतना बड़ा फूड लॉस को झेलता है। तो इसी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन के लिए प्राइम मिनिस्टर मोदी भी इन्वेस्टमेंट के लिए बोल रहे हैं। वो बोल रहे हैं कि जो स्टार्टअप्स हैं और कंपनीज हैं ना, उन्हें इन्वेस्ट करना चाहिए प्रोसेसिंग सेक्टर में। अगर कोई भी फूड को आप प्रोसेस कर दे रहे हैं ना, तो उसका जो टाइम पीरियड है, उसकी जो लॉन्जिविटी है, आप उसको बढ़ा दे रहे हैं। जैसे टमाटर का ही एग्जांपल लेते हैं। टमाटर एक पेरिसेबल आइटम होता है और बहुत ही जल्दी वो क्या हो सकता है, सड़ सकता है। लेकिन आप अगर उसको प्रोसेस करके उसका सॉस बना दे रहे हैं तो उसकी जो लॉन्जिविटी होगी, टाइम पीरियड होगा, वो बढ़ जाएगा, जिससे कि फार्मर को भी बेनिफिट होगा, उसके साथ साथ डिस्ट्रीब्यूटर को भी बेनिफिट होगा और एक कंट्री को भी बेनिफिट होगा। फूड का जो वेस्टेज है उससे बचा जा सकता है। तो ऐसे हम मल्टीपल फूड प्रोडक्ट के साथ कर सकते हैं। हमें प्रोसेसिंग सेक्टर बनाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। उसके साथ साथ मोदी जी का ये भी कहना है कि हमें बेटर स्टोरेज फैसिलिटी क्रिएट करना पड़ेगा, प्रोसेसिंग इंफ्रास्ट्रक्चर हमें इस देश में डेवलप करना पड़ेगा। गवर्नमेंट तो इसके लिए काम कर ही रही है, लेकिन जो स्टार्टअप्स हैं, जो एंटरप्रेन्योर्स हैं, उन्हें भी इस डायरेक्शन में वर्क करना पड़ेगा। लेकिन लोग जो हैं वो थोड़े से हिचकिचाते हैं, क्योंकि ये सारे फूड आइटम जो होते हैं ना, उनका प्राइस जो होता है वो बहुत ज़्यादा फ्लक्चुएट करता है। और इस तरह की वॉलेटिलिटी से बचने के लिए जो स्टार्टअप्स हैं या एंटरप्रेन्योर्स हैं वो थोड़ा सा इस सेक्टर से दूर भागते हैं। ना इसके अलावा जो फार्मर एडुकेशन है उसके ऊपर भी हम लोग क्या कर सकते हैं, इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, जिससे फार्मर ही अगर सशक्त हो जाएं तो उन्हें समझ में आ जाएगा कि कब हमें क्या करना है, हार्वेस्टिंग करना है, threshing, sorting, grading of produce किस तरह से करना है। तो फार्मर एडुकेशन एक बहुत बड़ा रोल प्ले कर सकता है जिससे कि हम लोग फूड वेस्टेज को बचा सकते हैं। उसके साथ साथ इंफ्रास्ट्रक्चर इंप्रूवमेंट कंसिडर करिए कि अगर आपके पास इंफ्रास्ट्रक्चर बेटर नहीं है ना, तो जो भी पेरिसेबल आइटम है वो तो रास्ते में ही खराब हो जाएंगे। अगर आपके पास बेटर रोड कनेक्टिविटी है तो आपको जहां भी अपना प्रोड्यूस को पहुंचाना है वो बहुत ही ईजिली पहुंच सकता है, जिसके वजह से जो आपका फूड का लॉस है ना वो रिड्यूस हो जाएगा और जो वेस्टेज हो रही है फूड की उससे हम लोग बच सकते हैं। तो ऑफ कोर्स इंफ्रास्ट्रक्चर को हमें इंप्रूव करना पड़ेगा जिससे कि फार्म से फोक तक जो हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर हम कहते हैं उसको हम लोग बेटर कर सकते हैं। जो भी फार्म में प्रोड्यूस हो रहा है वो बहुत ही ईजिली आपके घरों तक पहुंच जाए बिना ही बीच में वेस्टेज हुए, और इसी से हम अपनी खाद्य सुरक्षा कर पाएंगे, foodsecurity को और बेटर कर पाएंगे और सस्टेनेबल एग्रीकल्चर की तरफ क्या कर सकते हैं, मूव कर सकते हैं। देखिए, आपको एक बात समझना पड़ेगा, सस्टेनेबल एग्रीकल्चर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आज जो एग्रीकल्चर होता है उसमें ज़्यादातर फर्टिलाइजर, पेस्टिसाइड का यूज़ इसलिए होता है क्योंकि आप प्रोड्यूस बढ़ाएंगे, लेकिन अभी डाटा से हमें ये समझ में आ रहा है कि 71-73 मिलियन टन जो है ना हम लोग बर्बाद कर दे रहे हैं। तो ज़रूरत ये नहीं है कि हम ज़्यादा से ज़्यादा फर्टिलाइज़र और पेस्टिसाइड का यूज़ करें, ज़्यादा से ज़्यादा हम लोग मैनेजमेंट के ऊपर काम करें तो हमें इस तरह का केमिकल खाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और यही हमारा सस्टेनेबल एग्रीकल्चर भी कहता है, जिससे कि हेल्थ के ऊपर डायरेक्ट असर पड़ेगा और एक better quality of food people के पास पहुंचेगा। और ऑफ कोर्स जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल है हमारा कि जीरो हंगर करना है 2030 तक, उसको भी हम लोग अचीव कर पाएंगे। तो I hope आपको ये सारे पॉइंट समझ में आए होंगे कि foodsecurity क्या होता है, किस तरह से हम लोग फूड को लूज कर रहे हैं, किस तरह से फूड का लॉस हो रहा है, फूड वेस्टेज क्या होता है और किस तरह से इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन हम लोग फाइंड कर सकते हैं। आपको दो तीन चीज़ों के ऊपर ध्यान देना पड़ेगा कि रीज़न क्या है फूड लॉस का, किस तरह से फूड लॉस होता है और किस तरह से इसका सॉल्यूशन हम लोग निकाल सकते हैं, वो बहुत ज़रूरी है। आप इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर, farmer education, infrastructure improvement like road and transport और कोल्ड स्टोरेज का डेवलपमेंट, ये सब के ऊपर ज़्यादा ध्यान दे करके एक मेंस आंसर राइटिंग बेटर लिख सकते हैं। So that's it for this video. Thank you.